हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका आज universe classes में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीजीटी, पीजीटी और केवीएस और डी ट्रिपल के लिए भूगोल के प्रैक्टिस सेट की, जो कि रोज़ होती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन की। आइए लेते हैं पहला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सी नदी, ये क्वेश्चन हो गया था कल ही, आगे बढ़ते हैं। बारामूला दर्रा कहाँ स्थित है? पीर पंजाल श्रेणी में, महान हिमालय में, शिवालिक हिम शिवालिक में या फिर काराकोरम श्रेणी में। तो बारामूला जो दर्रा है यह स्थित है पीर पंजाल श्रेणी में। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ध्यान रखना है। कहाँ है नहीं पूछा है, यानी कि स्टेट नहीं पूछा है, श्रेणी पूछा है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अधिकतम वार्षिक तापांतर निम्नलिखित में से कहाँ पाया जाता है? कलकत्ता में, मद्रास में, मुंबई में या फिर दिल्ली में। अधिकतम वार्षिक तापांतर यह पाया जाता है, दिल्ली एक ऐसा महानगर है, यानी कि दिल्ली में पाया जाता है, और दिल्ली एक ऐसा महानगर है जिस पर अंतर महाद्वीपीय जलवायु का प्रभाव पड़ता है। इसके कारण वहाँ का जो वार्षिक तापांतर होता है अन्य महानगर की अपेक्षा अधिक होता है, यही रीजन है। तो डी ऑप्शन क्या है, बिल्कुल सही है। गेहूं के बीज बोने, अंकुरण तथा प्रारंभिक विकास काल में औसत तापमान कितना होना चाहिए? पाँच डिग्री सेल्सियस, दस डिग्री सेल्सियस, पंद्रह डिग्री सेल्सियस या फिर बीस डिग्री सेल्सियस। इस समय गेहूं का सीजन भी चल रहा है, तो वहाँ से आप इसको रिलेट कर सकते हैं। गेहूं की जो कृषि होती है वो विभिन्न प्रकार के भौगोलिक प्रदेशों में की जाती है। यह एक शीतोष्ण घास के मैदान का पौधा है। अभी जब भी पूछ ले गेहूं किस तरह का पौधा है, तो यह शीतोष्ण घास के मैदान का पौधा है और भारत में इसे रबी की फसल के तौर पर सर्दियों में उगाया जाता है, जिसके लिए सामान्यतः दस से पंद्रह डिग्री सेल्सियस तापमान, यानी कि दस से कितना, दस से पंद्रह डिग्री सेल्सियस तापमान की आवश्यकता होती है। यानी कि बोते समय दस डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, यानी कि वर्धन या और फिर जो पकते समय, यानी कि जो इसका बीज का समय आता है, जो बीच में आता है उसको उस समय उसको पंद्रह डिग्री, और जब पकता है तो बीस से पच्चीस डिग्री सेल्सियस की आवश्यकता इसको होती है तापमान की। तो ये आप आसानी से देख सकते हैं कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा बी वाला, बोने और अंकुरण का पूछा गया है, तो बी वाला ऑप्शन क्या है, करेक्ट हो जाएगा। स्वेज नहर के दोनों छोरों के दो पत्तन हैं, अलेक्जेंड्रिया, काहिरा, पोर्ट सईद या फिर स्वेज। तो इसके जो दो से पत्तन कौन कौन से हैं, ये हैं पोर्ट सईद है और स्वेज है, यानी कि तीसरा और चौथा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। महाद्वीपीय नदियां निम्नलिखित में से किस प्रकार की प्रवाह प्रणाली का निर्माण करती हैं? वृक्षाकार, आयताकार, अध्यारोपित या फिर जालीदार। तो किस तरह का करती हैं? यह वृक्षाकार प्रणाली का निर्माण करती हैं। ऑप्शन नंबर ए क्या है, करेक्ट हो जाएगा।
भारत का सर्वाधिक खनिज मुक्त सॉरी खनिज युक्त शैल तंत्र कौन सा है? कुड़प्पा तंत्र, धारवाड़ तंत्र, गोंडवाना तंत्र या फिर विंध्यन तंत्र। तो भारत का जो सर्वाधिक खनिज युक्त शैल तंत्र है वह क्या है? वह हो जाएगा धारवाड़ तंत्र। Option number B will be right. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। रानीगंज कोयला क्षेत्र किस राज्य में है? पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, झारखंड या फिर बिहार में। तो यह कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ब्राज़ील में कहवा का अधिक उत्पादन होने का कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? यानी कि जो ब्राज़ील में अधिकतम कहवा उत्पादन किया जाता है उसका रीजन क्या है या फिर कारण क्या है? भूमध्यरेखीय स्थिति, असमान धरातल, तकनीकी उन्नति या फिर टेरारोसा मिट्टी। तो कौन सा रीजन हो जाएगा? वो उसमें क्या है, टेरारोसा जो मिट्टी है वहाँ का वही रीजन है कि वहाँ पे अधिकतम कहवा का उत्पादन किया जाता है। चलिए आते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा एक पुनः नवीकरणीय ऊर्जा नहीं है? भूतापीय ऊर्जा, जल विद्युत, आणविक ऊर्जा या फिर सौर ऊर्जा। पूछा गया पुनः नवीकरणीय यानी कि उसको दोबारा यूज नहीं कर सकते हैं आपको, उसको रिसाइकिल करके। तो यह कौन सा ऊर्जा है? यह आणविक ऊर्जा है, यानी कि option number C will be right. ऊर्जा जो है तीन तरह के होते हैं, आइए देखते हैं कौन कौन से। सर दो तरह के होते हैं, एक होता है अनवीकरणीय ऊर्जा अर्थात समाप्त ऊर्जा स्रोत जैसे कोयला, पेट्रोल, गैस, परमाणु आधारित ऊर्जा स्रोत, यानी कि जो अनवीकरणीय होता है वो एक बार यूज करने के बाद आप उसको दोबारा यूज नहीं कर सकते। जैसे क्या हो जाएगा, कोयला हो जाएगा, पेट्रोल हो जाएगा, गैस हो जाएगा, और जो परमाणु आधारित ऊर्जा होते हैं ये सब। और बात करते हैं नवीकरणीय ऊर्जा क्या होता है, वो असमाप्त यानी कि जो समाप्त नहीं हो सकते हैं, जैसे फोटोवोल्टिक वोल्टिक ऊर्जा, सौर ताप, पवन ऊर्जा, जल विद्युत या फिर भूतापीय ऊर्जा, ये सब जो है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को कथन ए कहा गया है, दूसरे को आर कहा गया है। जापान में सभी इस्पात उत्पादन तटीय स्थलों में होता है और आर यानी कि कारण क्या है, जापानी इस्पात उत्पादन क्षमता तटीय क्षेत्र में अवस्थित है तथा इनको गहरे जल वाले पत्तनों का पत्तनों की सीधी सुविधा है। इसमें कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो इसमें जो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए। ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही सही व्याख्या भी है, तो पहला ऑप्शन क्या है, सही है। अभ्रक का मुख्य उत्पादक देश कौन सा है? भारत, यूएसए, ब्राजील या फिर चीन। कौन है? यह जो है भारत है। किसकी किसकी राय में भूगोल एक क्षेत्र विवरणी विज्ञान है? आर हार्टसोन, टालमी, हिटनर या फिर वारेनियस। तो किसकी राय में है? यह जो है हेटनर के राय में है, भूगोल एक विवरणी विज्ञान है। तो सी ऑप्शन क्या है? सही है। क्षिप्रा नदी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? गोदावरी, महानदी, चंबल या फिर नर्मदा। क्षिप्रा पूछा गया है तो ध्यान रखना है ये किसकी सहायक है? यह चंबल की सहायक नदी है। That means C will be right. निम्नलिखित में से किसने भूगोल में व्यवहारादि वातावरण पर प्रकाश डाला है? किर्क, वर्टन, जॉन्स्टन या फिर ग्रेगरी ने। किसने डाला है? यह डाला है किर्क ने। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। और किर्क जो है उन्नीस सौ बावन से तिरसठ यानी कि उन्नीस सौ बावन से तिरसठ के बीच में इन्होंने एक मॉडल प्रस्तुत किया था जिसे व्यवहारात्मक मॉडल कहते हैं। तो ए ऑप्शन करेक्ट है। और उम्मीद करते हैं कि सेशन आपको पसंद आया होगा। सेशन पसंद आया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका universe classes में। इस वीडियो में बात करेंगे टीजीटी और पीजीटी के लिए भूगोल के प्रैक्टिस सेट की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन होने वाले। इसके साथ साथ यह केबीएस पीआरटी के लिए भी, सॉरी केबीएस टीजीटी के लिए भी इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए देखते हैं। लेटराइट मिट्टी में निम्नलिखित में से कौन सी फसल संबंधित है? गेहूं, चावल, बागानी फसलें या फिर कपास। तो जो लेटराइट मिट्टी होती है उसमें जो बागानी फसलें होती हैं वो उनसे संबंधित होती हैं, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित कोयला क्षेत्रों में कौन दामोदर घाटी में अवस्थित है? नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव करना है। झरिया, रानीगंज, सिंगरौली या फिर सोहन सुहागपुर। कौन सा कोयला क्षेत्र है, कौन कौन सा, ये आपको बताना था। तो इसमें क्या क्या है? झरिया है और रानीगंज है। ये क्या है? यह दामोदर घाटी में अवस्थित कोयला क्षेत्र है। तो कोयला कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के आधार पर सर्वाधिक महत्वपूर्ण महासागरीय मार्ग कौन सा है? स्वेज नहर से होकर अंध महासागर, भूमध्य महासागर, हिंद महासागर मार्ग, उत्तमासा अंतरीप से होकर अंध महासागर, हिंद महासागर मार्ग, यूरोप और उत्तरी अमेरिका के मध्य उत्तरी अंध महासागर मार्ग, या फिर डी उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी तट यूरोप मार्ग पनामा नहर से होकर के। तो कौन सा मार्ग जो है महत्वपूर्ण है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के आधार पर? इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो कौन सा है? वो तीसरा है, यूरोप और उत्तरी अमेरिका के मध्य उत्तरी अंध महासागर मार्ग। तीसरा ऑप्शन यानी कि सी ऑप्शन क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। विश्व प्रसिद्ध ब्रांड ग्रांड कुली बांध स्थित है कोलंबिया नदी पर, नीपर नदी पर, या फिर टेनेसी नदी पर, या फिर मिसिसिपी नदी पर। तो इसमें से कौन सा है प्रसिद्ध ग्रांड कुली बांध कौन सा है? यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कोलंबिया नदी पर, ये ऑप्शन करेक्ट है, नहीं बोलते बेटा।
Two three four five six.
अगले क्वेश्चन पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी एक एस्चुरी नदी नहीं बनाती है? नर्मदा, ताप्ती, मांडवी या फिर महानदी। इनमें पूछा गया है कि कौन सी नदी जो है एस्चुरी नहीं बनाती है। बहुत सारी नदी जो है डेल्टा बनाती है। इसमें से पूछा गया है कौन एस्चुरी नहीं बनाती है, तो वो नदी है डी महानदी। महानदी डेल्टा बनाती है, तो डी ऑप्शन क्या है, करेक्ट हो जाएगा।
T R A.
निम्नलिखित में से क्या यूरोपीय जनसंख्या की समस्या नहीं है? समस्या नहीं है पूछा गया है। वृद्ध जनसंख्या का अधिक प्रतिशत, अवयस्क जनसंख्या का अधिक प्रतिशत, अधिक जन्म दर या फिर कम जन्म दर। तो क्या यहाँ पे समस्या नहीं है, कहाँ पे? यूरोपीय यानी कि यूरोप में। तो इसमें क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, अधिक जन्म दर यहाँ पर समस्या ऐसा नहीं है, ठीक है। जैसे जैसे कि देखा जाता है हमारे इंडिया में है क्या, यहाँ पे क्या यूरोपीय जो देशों हैं वहाँ पे अधिकतर जन्म दर की समस्या नहीं है, बल्कि इन देशों में जन्म दर निम्न स्तर पर है। यूरोप महाद्वीप विश्व के छः प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है, यानी कि यूरोप महाद्वीप विश्व के छः प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है, परंतु विश्व की पच्चीस परसेंट जनसंख्या यहीं आवास करती है। यानी कि ये फैला तो सिर्फ छः परसेंट भाग पर, लेकिन पच्चीस परसेंट जनसंख्या क्या करती है, यहीं पे निवास करती है। कहाँ पे? यूरोपीय कंट्री में। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। केप यॉर्क प्रायद्वीप यानी कि ऑस्ट्रेलिया में है, निम्नलिखित खनिजों में से किसके लिए विश्व प्रसिद्ध है? बॉक्साइट, सोना, लौह अयस्क या फिर टिन। तो केप यॉर्क प्रायद्वीप किसके लिए प्रसिद्ध है? यह फेमस है बॉक्साइट के लिए, that means C option correct है। वह कृषि पद्धति जिसमें कृषक अपने तथा अपने परिवार के भरण पोषण हेतु फसलें उगाता है, स्थानांतरित कृषि पर कहलाती है, जीविकोपार्जन कृषि कहलाती है, गहन कृषि कहलाती है या फिर मिश्रित कृषि कहलाती है। यानी कि वह कृषि पद्धति जिसमें जो कृषक होता है यानी कि किसान होता है, वह अपने परिवार के लिए ही जो कि अनाज है वह उपजाता है या फिर उगाता है। तो ये किस प्रकार की कृषि है? यह है जीविकोपार्जी कृषि कहलाती है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। और यह इसमें मैंने आपको बता दिया कि यह जो सिर्फ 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 और सिर्फ अपने परिवार के भरण पोषण के लिए यह काम करता है। और यह कृषि स्थानांतरणशील कृषि एवं स्थानबद्ध दोनों प्रकार की होती है, यानी कि यह स्थानांतरण भी होती है और जीव को सॉरी स्थानबद्ध भी होती है। तो ये ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। आते हैं अगले क्वेश्चन पे और उम्मीद करते हैं कि सेशन आपको पसंद आ रहा होगा। यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट करें तो सब्सक्राइब जरूर करें। निम्नलिखित में से किसे संयुक्त राज्य अमेरिका का क्षेत्र परिवर्तन करने वाला उद्योग कहा जाता है? लौह इस्पात उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, मोटर गाड़ी उद्योग या फिर रासायनिक उर्वरक उद्योग। तो किसको कहते हैं अमेरिका का क्षेत्र परिवर्तन करने वाला उद्योग, यह बोलते हैं मोटर गाड़ी उद्योग को, यानी कि सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए, सहारा मरुस्थल में बहने वाली गर्म स्थानीय पवन को कहते हैं हबूब, काराबुरन, जूरन या फिर हरमट्टन। तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहता है हरमट्टन। और हरमट्टन के कई सारे लाभ हैं, हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया हुआ है कि इसे इसे क्या कहते हैं, इसको डॉक्टर पवन भी कहते हैं। तो यह सहारा रेगिस्तान के ऊपर से आने के कारण इनकी थोड़ी बहुत नमी की मात्रा भी जाती रहती है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अगला प्रश्न, विश्व में पेट्रोलियम के सर्वाधिक संचित भंडार वाला देश कौन सा है? ईरान, इराक, सऊदी अरब या फिर रूस। तो कौन सा है सबसे ज़्यादा संचित करने वाला पेट्रोलियम का? यह है सऊदी अरब, यानी कि सी करेक्ट हो जाएगा। और पेट्रोलियम के संचित भंडार की दृष्टि से जो पहला स्थान है वो सऊदी अरब का है। इसके बाद ईरान यानी कि सऊदी अरब, सऊदी अरब, इसके बाद आएगा ईरान, फिर इसके बाद आता है इराक। ये इसका क्रम है। और जो सऊदी अरब है वो छत्तीस परसेंट पेट्रोलियम का भंडार करता है। कितना? थर्टी सिक्स परसेंट पेट्रोलियम का भंडार करता है सऊदी अरब। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। चलिए, सूची एक को सूची दो से मिलाना है। एक तरफ दिया जलप्रपात और एक तरफ दिया है उसकी स्थिति। सॉरी, एंजल कहाँ पे है? तो एंजल है वेनेजुएला में। और तुगेला जलप्रपात कहाँ पे है? यह भी यह दक्षिण अफ्रीका में है। तुगेला दक्षिण अफ्रीका। यूटी गई, यूटी गई कहाँ पे है? तो यूटी गई जो है यह नॉर्वे में है। और मुताराजी यह जिम्बाब्वे में है। ए का तीन हो जाएगा, बी का एक और सी का चार। ए का तीन, बी का एक और सी का चार, यानी कि बी ऑप्शन सही है। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। नगरों को परिभाषित करने हेतु भारत की 2001 की जनगणना में निम्नलिखित में से किस मानदंड को अपनाया गया है? जनसंख्या वृद्धि, जनसंख्या का घनत्व, साक्षरता दर या फिर लिंगानुपात। तो यह किसको अपनाया गया है? जनसंख्या के घनत्व के आधार पर इसको माना गया है। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। चौतुरा विश्व का सबसे बड़ा मैंगनीज उत्पादक क्षेत्र स्थित है कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में, जॉर्जिया में, ब्राज़ील में या फिर चीन में। तो चौतुरा विश्व का जो सबसे बड़ा मैंगनीज उत्पादक क्षेत्र है यह स्थित है, यानी कि ये कहाँ पे है? जॉर्जिया में है। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। सूची एक को सूची दो से मिलाना है और देखते हैं, थोड़ा लंबा है, चलिए इसमें देख लेते हैं, पहले छोटा कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए महासागरीय धाराएं हैं, पहले इसको मिला ही लेते हैं। महासागरीय धाराएं एवं स्थानीय पत्तनों का वितरण यह किसके द्वारा होता है? तो यह होता है मर्केटर के द्वारा। तो ए का एक हो जाएगा। और गेहूं एवं चुकंदर का वितरण, गेहूं एवं चुकंदर का वितरण मालवीड, यह भी मालवीड है। और दो मानक अक्षांशीय ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग, तो यह हो जाएगा यह दो मानक अक्षांशीय शंक्वाकार, सॉरी हाँ ठीक हो जाए, ये हो जाएगा। और प्राकृतिक रबड़ एवं चावल ये सम क्षेत्र बेलनाकार, यानी कि ये एक, ए का एक, बी का दो, सी का तीन और डी का चार, इस तरह से होगा। ए का एक हो जाएगा, बी का दो हो जाएगा, सी का तीन हो जाएगा और डी का चार हो जाएगा। ये देखते हैं इस क्रम में किस ऑप्शन में दिया गया है। तो इसमें दिया गया है एक दो तीन चार, यानी कि बी में दिया गया है ए का एक, बी का दो, सी का तीन और डी का चार। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन आसियान का सदस्य नहीं है? लाओस, थाईलैंड, फिलीपींस या फिर ब्रुनई। तो आसियान का प्रेजेंट टाइम में सदस्य कौन है? आसियान की स्थापना कब हुई थी, हम बात करते हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं आसियान की। इसकी स्थापना हुई थी चौबीस जुलाई, चौबीस जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ को आसियान की स्थापना हुई थी। ये भी पूछी, पूछा जा सकता है। और कहाँ पे की गई थी? तो बैंकॉक में हुई थी। आसियान की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में, यानी कि चौबीस जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ में बैंकॉक में हुई थी। और इसका सदस्य लाओस नहीं है, यानी कि लाओस इसका सदस्य नहीं है। बाकी थाईलैंड भी है, फिलीपींस भी है, ब्रुनई भी है। तो ये ऑप्शन करेक्ट है। ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि आसियान की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी, चौबीस जुलाई को। कहाँ पर हुई थी? बैंकॉक में हुई थी। ये ध्यान रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा देश OECD यानी आर्थिक सहयोग एवं संग, विकास संगठन का सदस्य नहीं है? जापान, जर्मनी, कनाडा और भारत। तो कौन नहीं है इसमें से? जो भारत है वो नहीं है। किसका? आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन का सदस्य कौन कौन से हैं? ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रिया है, डेनमार्क है, बेल्जियम है, Canada, Germany, Greece, Iceland, Finland, Ireland, Italy, Japan, Netherland, Luxembourg, Norway, New Zealand, Portugal, Switzerland, Sweden, Spain, Turkey, United Kingdom तथा संयुक्त राज्य अमेरिका। इतने सारे इसके सदस्य हैं, लेकिन भारत इसमें सदस्य नहीं है। निम्नलिखित युगों में कौन सुमेलित नहीं है पूछा गया है। अहमदाबाद, साबरमती, सूरत नर्मदा नदी, हैदराबाद, मूसी, उज्जैन, क्षिप्रा। यानी कि कौन सा जो शहर है ये किस नदी के किनारे स्थित है? अहमदाबाद कहाँ पे है? ये साबरमती के किनारे स्थित है, बिल्कुल करेक्ट है। सूरत ये गड़बड़ लग रहा है क्योंकि सूरत जो है ताप्ती नदी के किनारे है, यानी कि ताप्ती नदी। हैदराबाद मूसी बिल्कुल करेक्ट है। उज्जैन क्षिप्रा नदी किनारे स्थित है। तो A B A C D correct है, लेकिन बी वाला करेक्ट नहीं है और यही हमारा आंसर है। चलिए, हिमालय में मुख्य सीमांत क्षेत्र पृथक करता है तिब्बत को बृहद हिमालय से, बृहद हिमालय को मध्य हिमालय से, मध्य हिमालय को लघु हिमालय से या फिर लघु हिमालय को शिवालिक हिमालय से। पूछा गया है मुख्य सीमांत क्षेत्र किसको अलग करता है या फिर पृथक करता है? तो यह अलग करता है तिब्बत को बृहद हिमालय से। तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन युग्म सुमेलित है? जलोढ़ मिट्टी नाइट्रोजन एवं ह्यूमस की अधिकता, लाल मिट्टी अत्यधिक निक्षालन, लेटेराइट मिट्टी पोटास एवं जैव पदार्थों की अधिकता और काली मिट्टी है लोहे की कमी। तो कौन सा सुमेलित है? क्या जलोढ़ में नाइट्रोजन एवं ह्यूमस की अधिकता होती है? तो बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं होती है। लाल मिट्टी अत्यधिक निक्षालन, ऐसा भी नहीं है। लेटेराइट मिट्टी पोटास एवं जैव पदार्थों की इसमें अधिकता होती है, इसमें लेटेराइट मिट्टी में, और C will be right. Tehri बांध निम्नलिखित किन नदियों के संगम पर स्थित है? गंगा एवं रामगंगा, अलकनंदा एवं मंदाकिनी, अलकनंदा एवं भागीरथी या फिर भागीरथी एवं भीलांगना। तो किस नदियों के संगम पर स्थित है टिहरी बांध? कहाँ पर है? यह है भागीरथी एवं भीलांगना नदी के संगम पर स्थित है टिहरी बांध परियोजना। और यह बांध छब दो सौ साठ दशमलव पाँच मीटर ऊंचिया ऊंचा है। कितना? दो सौ साठ दशमलव पाँच मीटर ऊंचा है। और यह एशिया का सबसे बड़ा और विश्व का चौथा बड़ा बांध है। ये भी याद रखिएगा, एशिया का सबसे बड़ा जबकि विश्व का चौथा बड़ा बांध है। इसके प्रथम चरण में 250 मेगावाट की चार यूनिटों से 1000 मेगावाट जल विद्युत प्राप्त की जा सकेगी तथा कोटेश्वर बांध से 400 मेगावाट बिजली प्राप्त होगी। तो ये भी एक फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, आपको नोट करना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। हिमालय के अग्र नीतल भूभाग के भर जाने से विशाल उत्तरी मैदान निर्मित हुए हैं। यह विचार किसने प्रस्तुत किया था? ई स्वेस ने, कोबर ने, एम बुराई ने या फिर डी एन वाडिया ने। तो हिमालय के अग्र नीतल भूभाग के भर जाने से विशाल उत्तरी मैदान निर्मित हुए हैं। यह किसका विचार है? यह विचार है ई स्वेस का, यानी कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। पोचमपाद सिंचाई सिंचाई परियोजना स्थित है कोसी नदी पर, महानदी पर, कृष्णा नदी पर या फिर गोदावरी नदी पर। तो पोचमपाद सिंचाई परियोजना कहाँ स्थित है? यह स्थित है आपके गोदावरी नदी पर, यानी कि डी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन, ग्रेटर हिमालय में स्लो स्नो लाइन की ऊंचाई पश्चिम में अधिक जबकि पूर्व में कम है, इसकी वजह क्या है? पहाड़ों का अधिक ढाल, नमी में अंतर, नॉर्मल लैप्स रेट में अंतर, ऊंचाई में अंतर। साठवें का क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ऊंचाई में अंतर। अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कैलीडोनियन पहाड़ है? लारेंशियन पर्वत, अरावली पर्वत, पामीर नाट या फिर बैकाल पर्वत। कौन सा है? यह है अरावली पर्वत है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक चट्टानों की श्रेणी के अंतर्गत आता है? संगुटिका, ग्रेफाइट, मिट्टी पत्थर या फिर अमितास्म बेसाल्ट। यह आता है अमितास्म basalt. Option number D correct है। और यह चट्टानों की श्रेणी के अंतर्गत होता है। बे, बेसाल्ट बारीक कणों वाली बाह्य आग्नेय शैल है जिसका धरातल के ऊपर ज्वालामुखी के उद्गार के समय हुआ था। तो डी ऑप्शन से करेक्ट है। और उम्मीद करते हैं कि सेशन आपको पसंद आ रहा होगा। आपने इसमें कितना क्वेश्चन सही किया कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। धन्यवाद।
निम्नलिखित में से क्या यूरोपीय जनसंख्या की समस्या नहीं है? समस्या नहीं है पूछा गया है। वृद्ध जनसंख्या का अधिक प्रतिशत, अवयस्क जनसंख्या का अधिक प्रतिशत, अधिक जन्म दर या फिर कम जन्म दर। तो क्या यहाँ पे समस्या नहीं है? कहाँ पे? यूरोपीय यानी कि यूरोप में। तो इसमें क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, अधिक जन्म दर यहाँ पर समस्या ऐसा नहीं है। ठीक है, जैसे जैसे कि देखा जाता है हमारे इंडिया में है क्या यहाँ पे क्या यूरोपीय जो देशों हैं वहाँ पे अधिकतर जन्म दर की समस्या नहीं है, बल्कि इन देशों में जन्म दर निम्न स्तर पर है। यूरोप महाद्वीप विश्व के छः प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है, यानी कि यूरोप महाद्वीप विश्व के छः प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है, परंतु विश्व की पच्चीस परसेंट जनसंख्या यहीं आवास करती है। यानी कि ये फैला तो सिर्फ छः परसेंट भाग पर, लेकिन पच्चीस परसेंट जनसंख्या क्या करती है, यहीं पे निवास करती है। कहाँ पे? यूरोपीय कंट्री में। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। केप यॉर्क प्रायद्वीप यानी कि ऑस्ट्रेलिया में है, निम्नलिखित खनिजों में से किसके लिए विश्व प्रसिद्ध है? बॉक्साइट, सोना, लौह अयस्क या फिर टिन। तो केप यॉर्क प्रायद्वीप किसके लिए प्रसिद्ध है? यह फेमस है बॉक्साइट के लिए, that means C option correct है। वह कृषि पद्धति जिसमें कृषक अपने तथा अपने परिवार के भरण पोषण हेतु फसलें उगाता है, स्थानांतरित कृषि कहलाती है, जीविकोपार्जन कृषि कहलाती है, गहन कृषि कहलाती है या फिर मिश्रित कृषि कहलाती है। यानी कि वह कृषि पद्धति जिसमें जो कृषक होता है यानी कि किसान होता है वह अपने परिवार के लिए ही जो कि अनाज है वह उपजाता है या फिर उगाता है। तो ये किस प्रकार की कृषि है? यह है जीविकोपार्जी कृषि कहलाती है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। और यह इसमें मैंने आपको बता दिया कि यह जो सिर्फ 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 और सिर्फ अपने परिवार के भरण पोषण के लिए यह काम करता है। और यह कृषि स्थानांतरणशील कृषि एवं स्थानबद्ध दोनों प्रकार की होती है, यानी कि यह स्थानांतरण भी होती है और जीव को सॉरी स्थानबद्ध भी होती है। तो ये ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। आते हैं अगले क्वेश्चन पे और उम्मीद करते हैं कि सेशन आपको पसंद आ रहा होगा। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो सब्सक्राइब जरूर करें। निम्नलिखित में से किसे संयुक्त राज्य अमेरिका का क्षेत्र परिवर्तन करने वाला उद्योग कहा जाता है? लौह इस्पात उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, मोटर गाड़ी उद्योग या फिर रासायनिक उर्वरक उद्योग। तो किसको कहते हैं अमेरिका का क्षेत्र परिवर्तन करने वाला उद्योग? यह बोलते हैं मोटर गाड़ी उद्योग को, यानी कि सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए, सहारा मरुस्थल में बहने वाली गर्म स्थानीय पवन को कहते हैं हबूब, काराबुरन, जूरन या फिर हरमट्टन। तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहा जाता है हरमट्टन। और हरमट्टन के कई सारे लाभ हैं, हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया हुआ है कि इसे इसे क्या कहते हैं, इसको डॉक्टर पवन भी कहते हैं। तो यह सहारा रेगिस्तान के ऊपर से आने के कारण इनकी थोड़ी बहुत नमी की मात्रा भी जाती रहती है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है।
अगला प्रश्न, विश्व में पेट्रोलियम के सर्वाधिक संचित भंडार वाला देश कौन सा है? ईरान, इराक, सऊदी अरब या फिर रूस। तो कौन सा है सबसे ज़्यादा संचित करने वाला पेट्रोलियम का? यह है सऊदी अरब, यानी कि सी करेक्ट हो जाएगा। और पेट्रोलियम के संचित भंडार की दृष्टि से जो पहला स्थान है वो सऊदी अरब का है। इसके बाद ईरान यानी कि सऊदी अरब, सऊदी अरब, इसके बाद आएगा ईरान, फिर इसके बाद आता है इराक, ये इसका क्रम है। और जो सऊदी अरब है वो छत्तीस परसेंट पेट्रोलियम का भंडार करता है। कितना? थर्टी सिक्स परसेंट पेट्रोलियम का भंडारण करता है सऊदी अरब। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। चलिए सूची एक को सूची दो से मिलाना है। एक तरफ दिया जलप्रपात और एक तरफ दिया है उसकी स्थिति। सॉरी, एंजल कहाँ पे है? तो एंजल है वेनेजुएला में। और तुगेला जलप्रपात कहाँ पे है? यह भी, यह दक्षिण अफ्रीका में है, तुगेला दक्षिण अफ्रीका। यूटी गई, यूटी गई कहाँ पे है? तो यूटी गई जो है यह नॉर्वे में है। और मुताराजी यह जिम्बाब्वे में है। ए का तीन हो जाएगा, बी का एक और सी का चार। ए का तीन, बी का एक और सी का चार, यानी कि बी ऑप्शन सही है। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। नगरों को परिभाषित करने हेतु भारत की 2001 की जनगणना में निम्नलिखित में से किस मानदंड को अपनाया गया है? जनसंख्या वृद्धि, जनसंख्या का घनत्व, साक्षरता दर या फिर लिंगानुपात। तो यह किसको अपनाया गया है? जनसंख्या के घनत्व के आधार पर इसको माना गया है। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। चौतुरा विश्व का सबसे बड़ा मैंगनीज उत्पादक क्षेत्र स्थित है कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में, जॉर्जिया में, ब्राज़ील में या फिर चीन में। तो चौतुरा विश्व का जो सबसे बड़ा मैंगनीज उत्पादक क्षेत्र है यह स्थित है, यानी कि ये कहाँ पे है? जॉर्जिया में है। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। सूची एक को सूची दो से मिलाना है और देखते हैं, थोड़ा लंबा है, चलिए इसमें देख लेते हैं, पहले छोटा कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए महासागरीय धाराएं हैं, पहले इसको मिला ही लेते हैं। महासागरीय धाराएं एवं स्थानीय पत्तनों का वितरण यह किसके द्वारा होता है? तो यह होता है मर्केटर के द्वारा। तो ए का एक हो जाएगा। और गेहूं एवं चुकंदर का वितरण, गेहूं एवं चुकंदर का वितरण मालवीड, यह भी मालवीड है। और दो मानक अक्षांशीय ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग, तो यह हो जाएगा, यह दो मानक अक्षांशीय शंक्वाकार, सॉरी हाँ ठीक हो जाए, ये हो जाएगा। और प्राकृतिक रबड़ एवं चावल ये सम क्षेत्र बेलनाकार, यानी कि ये एक, ए का एक, बी का दो, सी का तीन और डी का चार, इस तरह से होगा। ए का एक हो जाएगा, बी का दो हो जाएगा, सी का तीन हो जाएगा और डी का चार हो जाएगा। ये देखते हैं इस क्रम में किस ऑप्शन में दिया गया है। तो इसमें दिया गया है एक दो तीन चार, यानी कि बी में दिया गया है ए का एक, बी का दो, सी का तीन और डी का चार। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। चलिए निम्नलिखित में से कौन आसियान का सदस्य नहीं है? लाओस, थाईलैंड, फिलीपींस या फिर ब्रुनई। तो आसियान का प्रेजेंट टाइम में सदस्य कौन है? आसियान की स्थापना कब हुई थी? हम बात करते हैं, चलिए सबसे पहले बात करते हैं आसियान की। इसकी स्थापना हुई थी चौबीस जुलाई चौबीस जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ को आसियान की स्थापना हुई थी। ये भी पूछी पूछा जा सकता है। और कहाँ पे की गई थी? तो बैंकॉक में हुई थी। आसियान की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में यानी कि चौबीस जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ में बैंकॉक में हुई थी। और इसका सदस्य लाओस नहीं है, यानी कि लाओस इसका सदस्य नहीं है। बाकी थाईलैंड भी है, फिलीपींस भी है, ब्रुनई भी है। तो ये ऑप्शन करेक्ट है। ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि आसियान की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी, चौबीस जुलाई को। कहाँ पर हुई थी? बैंकॉक में हुई थी। ये ध्यान रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा देश OECD यानी आर्थिक सहयोग एवं संग, विकास संगठन का सदस्य नहीं है? जापान, जर्मनी, कनाडा और भारत। तो कौन नहीं है इसमें से? जो भारत है वो नहीं है। किसका? आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन का सदस्य कौन कौन से हैं? ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रिया है, डेनमार्क है, बेल्जियम है, Canada, Germany, Greece, Iceland, Finland, Ireland, Italy, Japan, Netherland, Luxembourg, Norway, New Zealand, Portugal, Switzerland, Sweden, Spain, Turkey, United Kingdom तथा संयुक्त राज्य अमेरिका। इतने सारे इसके सदस्य हैं, लेकिन भारत इसमें सदस्य नहीं है। निम्नलिखित युगों में कौन सुमेलित नहीं है पूछा गया है। अहमदाबाद साबरमती, सूरत नर्मदा नदी, हैदराबाद मूसी, उज्जैन क्षिप्रा। यानी कि कौन सा जो शहर है ये किस नदी के किनारे स्थित है? अहमदाबाद कहाँ पे है? ये साबरमती के किनारे स्थित है, बिल्कुल करेक्ट है। सूरत ये गड़बड़ लग रहा है क्योंकि सूरत जो है ताप्ती नदी के किनारे है, यानी कि ताप्ती नदी। हैदराबाद मूसी बिल्कुल करेक्ट है। उज्जैन क्षिप्रा नदी किनारे स्थित है। तो A B A C D correct है, लेकिन बी वाला करेक्ट नहीं है और यही हमारा आंसर है। चलिए, हिमालय में मुख्य सीमांत क्षेत्र पृथक करता है तिब्बत को बृहद हिमालय से, बृहद हिमालय को मध्य हिमालय से, मध्य हिमालय को लघु हिमालय से या फिर लघु हिमालय को शिवालिक हिमालय से। पूछा गया है मुख्य सीमांत क्षेत्र किसको अलग करता है या फिर पृथक करता है? तो यह अलग करता है तिब्बत को बृहद हिमालय से। तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन युग्म सुमेलित है? जलोढ़ मिट्टी नाइट्रोजन एवं ह्यूमस की अधिकता, लाल मिट्टी अत्यधिक निक्षालन, लेटेराइट मिट्टी पोटास एवं जैव पदार्थों की अधिकता और काली मिट्टी है लोहे की कमी। तो कौन सा सुमेलित है? क्या जलोढ़ में नाइट्रोजन एवं ह्यूमस की अधिकता होती है? तो बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं होती है। लाल मिट्टी अत्यधिक निक्षालन ऐसा भी नहीं है। लेटेराइट मिट्टी पोटास एवं जैव पदार्थों की इसमें अधिकता होती है, इसमें लेटेराइट मिट्टी में, और सी विल बी राइट.
टिहरी बांध निम्नलिखित किन नदियों के संगम पर स्थित है? गंगा एवं रामगंगा, अलकनंदा एवं मंदाकिनी, अलकनंदा एवं भागीरथी या फिर भागीरथी एवं भीलांगना। तो किस नदियों के संगम पर स्थित है टिहरी बांध? कहाँ पर है? यह है भागीरथी एवं भीलांगना नदी के संगम पर स्थित है टिहरी बांध परियोजना। और यह बांध छब दो सौ साठ दशमलव पाँच मीटर ऊंचिया ऊंचा है। कितना? दो सौ साठ दशमलव पाँच मीटर ऊंचा है। और यह एशिया का सबसे बड़ा और विश्व का चौथा बड़ा बांध है। ये भी याद रखिएगा, एशिया का सबसे बड़ा जबकि विश्व का चौथा बड़ा बांध है। इसके प्रथम चरण में 250 मेगावाट की चार यूनिटों से 1000 मेगावाट जल विद्युत प्राप्त की जा सकेगी तथा कोटेश्वर बांध से 400 मेगावाट बिजली प्राप्त होगी। तो ये भी एक फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, आपको नोट करना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। हिमालय के अग्र नीतल भूभाग के भर जाने से विशाल उत्तरी मैदान निर्मित हुए हैं। यह विचार किसने प्रस्तुत किया था? ई स्वेस ने, कोबर ने, एम बुराई ने या फिर डी एन वाडिया ने। तो हिमालय के अग्र नीतल भूभाग के भर जाने से विशाल उत्तरी मैदान निर्मित हुए हैं। यह किसका विचार है? यह विचार है ई स्वेस का, यानी कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। पोचमपाद सिंचाई सिंचाई परियोजना स्थित है कोसी नदी पर, महानदी पर, कृष्णा नदी पर या फिर गोदावरी नदी पर। तो पोचमपाद सिंचाई परियोजना कहाँ स्थित है? यह स्थित है आपके गोदावरी नदी पर, यानी कि डी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन, ग्रेटर हिमालय में स्लो स्नो लाइन की ऊंचाई पश्चिम में अधिक जबकि पूर्व में कम है, इसकी वजह क्या है? पहाड़ों का अधिक ढाल, नमी में अंतर, नॉर्मल लैप्स रेट में अंतर, ऊंचाई में अंतर। साठवें का क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ऊंचाई में अंतर। अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कैलीडोनियन पहाड़ है? लारेंशियन पर्वत, अरावली पर्वत, पामीर नाट या फिर बैकाल पर्वत। कौन सा है? यह है अरावली पर्वत है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक चट्टानों की श्रेणी के अंतर्गत आता है? संगुटिका, ग्रेफाइट, मिट्टी पत्थर या फिर अमितास्म बेसाल्ट। यह आता है अमितास्म basalt. Option number D correct है। और यह चट्टानों की श्रेणी के अंतर्गत होता है। बे, बेसाल्ट बारीक कणों वाली बाह्य आग्नेय शैल है जिसका धरातल के ऊपर ज्वालामुखी के उद्गार के समय हुआ था। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। और उम्मीद करते हैं कि सेशन आपको पसंद आ रहा होगा। आपने इसमें कितना क्वेश्चन सही किया कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। धन्यवाद।